Hey guys, welcome back again to our fresh video. तो जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपके साथ यहाँ पर प्राइवेट स्टूडेंट्स का IMPROVEMENT एंड COMPARTMENT का जो नोटिस आया था वो डिस्कस कर लिया था, एंड जो रेगुलर स्टूडेंट का भी एक नोटिस आया था, बट सीबीएसई ने अभी वो दोनों नोटिस यहाँ पर साइट से रिमूव कर दिए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो प्राइवेट स्टूडेंट्स का जो नोटिस था वो तो मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया था, एंड उसी प्रकार से यहाँ पर अभी जो रेगुलर स्टूडेंट्स का जो नोटिस था वो भी मेरे पास अवेलेबल है, मैंने डाउनलोड करके रखा था। तो इसमें मे बी सीबीएसई ने ये जो नोटिस है ये साइट से इसलिए हटाए हूँ क्योंकि क्या पता ये जो नोटिस है वो डेट से पहले गलती से साइट पे अपलोड हो गए हों या फिर इनमें कुछ चेंज करना हो। तो ये जो नोटिस थे तो मैंने जैसे रेगुलर स्टूडेंट्स का यहाँ पर नोटिस अभी खोल रखा है, एंड जो प्राइवेट स्टूडेंट्स का है वो मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर दिया था। तो इस नोटिस में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। जो प्राइवेट स्टूडेंट है उनको खुद से यहाँ पर सीबीएसई की साइट पे अप्लाई करना होता है, एंड जो रेगुलर स्टूडेंट है उनको यहाँ पर स्कूल के थ्रू अप्लाई कराना होता है। तो यहाँ पर क्लियरली जो डिफरेंस है वो यहाँ पर फर्स्ट पैराग्राफ में यहाँ पर लिख रखा है कि जो स्टूडेंट्स हैं यानी कि जिनकी COMPARTMENT है या फिर IMPROVEMENT देना चाहते हैं, compartment students should approach the school from which they have appeared. Similarly the school shall also contact the students and inform them about the compartment examinations. यानी कि आपको स्कूल को कॉन्टैक्ट करना है अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं और अगर आप COMPARTMENT एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आपको स्कूल के थ्रू अप्लाई करना है, ठीक है। तो ये इसमें फर्स्ट पैराग्राफ में दे रखा है। एंड जो स्टार्टिंग डेट है वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई यहाँ पर बताई गई है, वेनसडे। और बाकी इसमें और कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बाकी सेम ही यहाँ पर ये सर्कुलर रिलीज़ किया गया है। तो लंबी वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं, आप प्रीवियस वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सेकंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका सिलेबस क्या रहने वाला है वो आपका टर्म टू का सिलेबस ही रहेगा। जो अभी आपका टर्म टू एग्ज़ाम हुआ था वो सेम सिलेबस आपको यहाँ पर रहने वाला है। एंड जो स्टूडेंट्स यहाँ पर IMPROVEMENT देना चाहते हैं तो उनके लिए जो सब्जेक्ट्स नीचे एनेक्सचर फोर में दे रखे हैं उन्हीं सब्जेक्ट्स में वो IMPROVEMENT एग्ज़ाम दे सकते हैं। और ये यहाँ पर जो बेसिक डिटेल्स थी वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। अब मैं आपको एलिजिबिलिटी एंड फ़ीस क्या रहने वाली है एंड क्या आपकी डेट्स रहने वाली है वो मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो एलिजिबिलिटी की हम बात करें तो यहाँ ए पार्ट में दे रखा है कि जो स्टूडेंट्स 2022 में भी अप्लाई करे थे एंड उनकी किसी एक सब्जेक्ट में COMPARTMENT आ गई है तो वो स्टूडेंट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एंड बी पार्ट में बोला गया है कि जो रेगुलर स्टूडेंट्स 2022 में अभी एग्जाम दिए थे उनके दो सब्जेक्ट में COMPARTMENT आई है एंड उनके पास सिक्स सब्जेक्ट्स टोटल थे, तो वो किसी एक सब्जेक्ट में यहाँ पर अपनी COMPARTMENT एग्जाम दे सकते हैं। तो इस सी पार्ट में दे रखा है कि जिन स्टूडेंट के पास यहाँ पर सिक्स सब्जेक्ट्स थे, यानी 2022 में एग्जाम दिया था एंड उनके पास सिक्स सब्जेक्ट थे, तो उनका जैसे रिजल्ट तो फाइव सब्जेक्ट के बेसिस पे कैलकुलेट होता है, बट वो किसी एक सब्जेक्ट में उनकी COMPARTMENT आ गई है तो वो students as a improvement of performance एक सब्जेक्ट जिसमें उनकी COMPARTMENT आ गई उसका एग्ज़ाम दे सकते हैं। एंड डी पॉइंट में दे रखा है कि जो रेगुलर स्टूडेंट्स जो कि 2022 में एग्ज़ाम दिए थे बट उनका मतलब स्कोर थोड़ा कम है, तो वो किसी एक सब्जेक्ट में यहाँ पर under the improvement of performance category के थ्रू अप्लाई करके किसी एक सब्जेक्ट में अपना मार्क्स इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये IMPROVEMENT वाला था, जो ये जो डी पार्ट था तो ये IMPROVEMENT वाले स्टूडेंट्स के लिए था। एंड सिमिलरली यहाँ टेंथ के लिए भी दे रखा है, तो सेम चीज़ है, इसको बार बार रिपीट करने का कोई फ़ायदा नहीं। एंड अब मैं आपको यहाँ पर क्या आपकी डेट एंड फीस रहने वाली वो बताता हूँ। तो जो इंडिया के स्टूडेंट है उनकी थ्री हंड्रेड पर सब्जेक्ट यहाँ पर फ़ीस रहेगी। एंड जो डेट है वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जुलाई से थर्टी ऑफ जुलाई इस नोटिस के हिसाब से बताया जा रहा है। एंड अगर आप ये डेट मिस कर देते हैं तो फिर आपको thirty first and first of August ये LAST DATE है। एंड इस पर आपको टू थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा यहाँ पर फ़ीस लेट फ़ी चार्ज करी जाएगी। एंड विजुअली इम्पेयर्ड स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर कोई फ़ीस यहाँ पर चार्ज नहीं करी जाएगी। एंड जो आपका फ़ीस पेमेंट मोड रहेगा वो ऑनलाइन यहाँ पर बताया जा रहा है। बट जो स्कूल से जो स्टूडेंट्स यहाँ पर रेगुलर स्टूडेंट्स जो स्कूल से अप्लाई करेंगे तो वो अपने स्कूल पे कांटेक्ट करके पूरी डिटेल्स यहाँ पर जान सकते हैं। एंड अब आपका क्या स्टेप रहने वाला है जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके लिए, तो पहला है कि generate list of candidate placed in compartment from school login, यानी कि स्कूल आप स्कूल से कांटेक्ट करेंगे तो वहाँ स्कूल में जो जिन स्टूडेंट के COMPARTMENT या फिर IMPROVEMENT के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनकी यहाँ पर लिस्ट बनेगी। एंड वो लिस्ट आप वो स्कूल के थ्रू सीबीएसई भेजी जाएगी। उसके बाद में select roll number and subject of student who wants to appear in compartment, finalize the selection and note down application ID generated, make payment online, generate final list and keep an authenticated copy for school records along with proof of depositing fee. तो यहाँ पर रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए ये सारी चीज़ें स्कूल के थ्रू करी जाएगी, ठीक है। यहाँ पर लिखा है बाई स्कूल, यानी कि स्कूल के तरफ से करी जाएगी। एंड जो प्राइवेट स्टूडेंट्स थे उनका मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि उनके लिए जो भी प्रोसेस है वो उन्हें खुद ही मैनुअली करना पड़ेगा। तो अब हम सब्जेक्ट्स की बात करते हैं, तो इन सब्जेक्ट्स में आप COMPARTMENT एंड IMPROVEMENT एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये सारे जो सब्जेक्ट्स हैं आप यहाँ से स्क्रीनशॉट या फिर इसे पोस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सारे सब्जेक्ट्स में आप अपने जैसे कि COMPARTMENT या फिर IMPROVEMENT एग्ज़ाम दे सकते हैं। ये ट्वेल्थ स्टूडेंट्स के लिए था एंड ये टेंथ स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर नोटिस में दिखाया जा रहा है। तो ये नोटिस में अभी सीबीएसई मतलब इसमें थोड़ा कंपाइल करके वापस से अपलोड कर देगी, बट जो मेजर चीज़ें हैं वो सेम रहने वाली है। तो मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में भी थोड़ा बहुत आपको बताया एंड प्रीवियस वीडियो में मैंने डिटेल्ड में आपको बताया, तो आप पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। कुछ माइनर सा चेंजेस भले ही सीबीएसई इसमें करे, बट जो मेजोरिटी ऑफ द पोर्शन है वो सेम रहने वाला है। अगर आपका कुछ डाउट रहता है तो आप कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। और वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपना कुछ डाउट है वो आप कमेंट्स में पूछें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Take care and bye.